तो आज हम बनाने जा रहे हैं जायकेदार एकदम रेस्टोरेंट एंड ढाबा स्टाइल chole ki sabzi, जो मैं उम्मीद करती हूँ आप सबको बहुत पसंद होगी। अगर आपको chole ki sabzi पसंद है तो वीडियो को इधर ही लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो छोले की एकदम Restaurant style सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिए हैं pindi chole. आप किसी और तरीके के छोले भी इस्तेमाल कर सकते हैं। pindi chole से एकदम वैसा ही टेस्ट आता है जैसे कि ढाबा और रेस्टोरेंट में आता है तो मैंने pindi chole इस्तेमाल करे हैं। अब ये जो मेरे छोले थे, ये एक कप थे। अब देखिए, इनको मैंने ओवरनाइट सोक करा है। आप देख सकते हैं डबल हो चुके हैं। और आपको भी ना ओवरनाइट सोक करना है, ऐसा नहीं है कि सुबह दो घंटे पहले गलाया, दो घंटे बाद सब्ज़ी बना दी। इससे बिल्कुल भी हलवाई जैसा टेस्ट नहीं आता है और ढाबा जैसा। तो आप इसे ओवरनाइट ही सोक करें। अगर आप इसे ओवरनाइट सोक नहीं करेंगे तो इसमें वैसा टेस्ट नहीं आएगा जैसा हम चाहते हैं। तो आप देख सकते हैं, मैंने इसमें कुछ भी ऐड नहीं करा था पानी के अलावा इसे सोक करते समय। अब देखिए, हम इन्हें कुकर में ऐड कर देते हैं। सबसे पहले हम इन्हें बॉईल कर लेते हैं। तो अब मैंने इस कुकर में इन्हें ऐड कर देना है। अब यहाँ पे जितने मेरे छोले थे उनसे थोड़ा सा ज़्यादा आई मीन डबल मैं पानी इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से कर सकते हैं आपके कितने छोले हैं। और अब देखिए मैं इनमें पानी ऐड कर देती हूँ। और जो ये pindi chole होते हैं, ये छोटे छोटे होते हैं, जिससे कि इनमें टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आता है और एकदम ये रेस्टोरेंट या फिर हम choley kulche के साथ जो छोले खाते हैं, बिल्कुल वैसे ही होते हैं। तो अब हम इसको बंद कर देते हैं कुकर को और चढ़ा देते हैं गैस पे। अब हमें इसमें आने देनी है कम से कम लगभग चार और पाँच सीटी। पहली सीटी को मैं हाई फ्लेम पे लगा रही हूँ और बाकी की जो मेरी तीन चार सीटी होंगी वो मैं एकदम स्लो फ्लेम पे लगाऊँगी, जिससे कि जो हमारे छोले हैं वो अच्छी तरीके से गल जाएँ। तब तक हम अपना मसाला तैयार कर देते हैं। चलिए तो चलते हैं मसाले की तरफ। मसाला तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पे पाँच प्याज लिए हैं। मैं कुछ ऐसा नहीं लूँगी जो आपके घर में नहीं होता है। और मैंने यहाँ पे चार टमाटर लिए हैं, एक लहसुन की पोती, थोड़ा सा अदरक, साथ में मैंने चार पाँच मिर्ची ली हैं। तो अब ये सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से आप वॉश कर लीजिएगा, क्योंकि नीट एंड क्लीन चीज़ों को रखना बहुत ज़रूरी होता है। तो इनको अच्छी तरीके से वॉश करने के बाद मैंने वॉश कर लिया है। आप इन्हें पील ऑफ करके और इन्हें काट सकते हैं। अब देखिए मैंने इन्हें ज़्यादा बारीक नहीं काटा है, मोटा मोटा काट लिया है और लहसुन को पील ऑफ कर लिया, यानी कि उसका छिलका उतार दिया। अब देखिए जो मेरी प्याज है इसको मैं बारीक काट रही हूँ और लहसुन, अदरक, मिर्ची और जो भी टमाटर है उनका अच्छे से पेस्ट बना लेते हैं। और अब देखिए मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल लिया है अपनी काली कढ़ाई में। मैंने यहाँ पे आयरन की काली कढ़ाई इस्तेमाल की है। इसमें सब्ज़ी अपने आप थोड़ा सा कलर चेंज हो जाता है। वैसे जो हलवाई लोग होते हैं वो चाय की पानी का इस्तेमाल करते हैं, पर यहाँ पे मैंने काली कढ़ाई लिया, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब सबसे पहले मैंने इसमें मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल लिया था, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो आप इसी को लेने की कोशिश कीजिएगा। अगर नहीं है तो फिर कोई बात नहीं। सबसे पहले मैंने इसमें जीरा ऐड करा है, उसके बाद कुछ खड़े मसाले यानी कि तेज़ पत्ता और काली लौंग और भी काफ़ी मैंने इसमें गरम मसाले ऐड करे हैं।
तो आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, आपको क्या पसंद है। अब मैंने जो अपनी प्याज थी वो पीसी नहीं थी, बारीक बारीक काट ली थी, आप देख सकते हैं। मैंने यहाँ पे अपनी प्याज ऐड कर देनी है और इस प्रोसेस में अच्छी तरीके से चला देना है, क्योंकि प्याज अच्छे तरीके से भुनेगी तभी तो हमारी ग्रेवी एकदम टेस्टी बनेगी। आप ध्यान रखिएगा, आप किसी भी सब्ज़ी को बनाएं तो उसमें प्याज का पकना बहुत ज़रूरी होता है। जब तक आपकी प्याज गोल्डन ब्राउन या फिर ब्राउन ना हो जाए तब तक आप बिल्कुल भी कुछ और इसमें ऐड ना कीजिएगा, मतलब टमाटर और आगे का जो भी इंग्रेडिएंट होता है। तो अब हमारी प्याज देखिए मैंने अच्छी तरीके से चला दिया, अब इसे थोड़ी देर ढक के पकाएंगे। अब मेरे को देखिए इसे पकाते पकाते हो चुकी हैं कम से कम पाँच या फिर सात मिनट। और आप देखिए इसमें काफ़ी अच्छा कलर भी आ चुका है, गोल्डन गोल्डन सब। बस हमें यहाँ तक इसे पकाना है। फिर इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे अपना हल्दी पाउडर, क्योंकि इस समय इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे तो सब्ज़ी में बहुत अच्छा कलर और यानी कि टेस्ट भी बहुत अच्छा आने वाला है। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ अपनी कश्मीरी लाल मिर्च। आप इसे ऐड कर सकते हैं जितना आप खाते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। मैं एक स्पून ऐड कर रही हूँ, मैं यहाँ पे अंदाजे से ऐड कर रही हूँ। तो अब देखिए मैंने इसे ऐड कर लिया है। अब इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर दीजिए। इस समय आपको गैस का फ्लेम लो रखना है, जिससे कि जो आपका मसाला है वो बिल्कुल भी ना चले। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर दीजिए और दो मिनट आराम से आप चलाइए। उसके बाद फिर हम इसे थोड़ी देर और ढक के पकाएंगे, जब तक हमारे जो ये हल्दी है और मिर्ची है ये अच्छी तरीके से पक नहीं जाती। अब देखिए मैंने इसे ढक देना है और अब इसके बाद अब हम देख सकते हैं हमें दो मिनट हो चुकी है और ये अच्छी तरीके से पक चुका है हमारा मसाला। अब हम इसमें अपना पेस्ट ऐड कर रहे हैं, टमाटर, मिर्ची, अदरक और लहसुन का। अब देखिए आप देख सकते हैं अब इसे अच्छी तरीके से हमें मिक्स करना है। सबसे पहले इसको अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद इस समय आप गैस का फ्लेम लो भी रख सकते हैं। अभी आपको गैस का फ्लेम लो ही रखना है, I mean. अब देखिए ये अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है और इसमें कितना अच्छा और फैंटेस्टिक कलर आ रहा है। ये एकदम ढाबा स्टाइल सब्जी बनने वाली है और आपके फैमिली मेम्बर्स को ये बहुत पसंद आने वाली है। अब सबसे पहले मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया है कि टेबल स्पून आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड कीजिए। और दूसरा इंग्रेडिएंट है इसमें हल्दी पाउडर और तीसरा गरम मसाला। और आप देख सकते हैं ये है मैंने छोले का मसाला लिया, आपके पास ये नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसके बिना भी बना सकते हैं, उतनी टेस्टी बनने वाली है। जो ये सब्ज़ी है ये मैं अपनी सब्ज़ी हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ, बहुत टेस्टी लगती है और इसको बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। आप देखिए मैं इसमें थोड़ा पानी ऐड कर रही हूँ जिससे कि जो हमारा मसाला है वो अच्छी तरीके से पक जाए, क्योंकि जब हम अपना मसाला ऐड करते हैं तो उस समय हम थोड़ा सा पानी ऐड करते ही हैं, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करा। मैं इसे ढक के पकने दूँगी कम से कम दस मिनट। आप देख सकते हैं अब मेरे को पाँच मिनट ही हुई हैं और इसमें मैं ऐड कर देती हूँ सबसे पहले आमचूर पाउडर, ये भी बहुत ज़रूरी होता है। अब आप देख सकते हैं इसकी सीटी निकल चुकी है कुकर की और हमारे छोले अच्छे तरीके से हो चुके हैं। अब मैं आपको दिखा देती हूँ हमारे छोले कितनी अच्छी तरीके से हो चुके हैं। अब मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ।
ये आप सावधानी से करें, काफ़ी गर्म है। तो देखिए ये अच्छी तरीके से पक चुका है, हमारे हाथ से ही टूट रहा है, तो आपको पता चल जाता है कि अभी कितने अच्छे तरीके से हो चुका है। अब हमारा मसाला भी हो चुका है, आप देख सकते हैं इसने तेल छोड़ दिया है। जब आपको किनारों पे तेल दिखने लग जाए तो आप इसको पका हुआ समझ सकते हैं। अब देखिए हमारा मसाला एकदम तैयार हो चुका है, जैसे ढाबे में होता है। तो यहाँ पे मेरा गैस का फ्लेम अभी भी हाई ही है, पर अब मैं गैस का फ्लेम कर रही हूँ लो, क्योंकि अब मेरे को इसमें ऐड करने हैं अपने छोले। अब देखिए हमारा मसाला तो हो चुका है रेडी, अब हम इसमें ऐड कर देते हैं अपने छोले। और छोले के साथ जो पानी था मैं वो भी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि मेरा पानी ज़्यादा नहीं था। अगर आपका ज़्यादा हो तो आप उसे निकाल सकते हैं। अब इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर दीजिए आप। मिक्स करने के बाद आप इसे थोड़ी देर तक उबलने दें, जिससे कि जो मसाला है और छोले हैं वो अच्छी तरीके से मिल जाएं। मैंने इसे पंद्रह मिनट उबलने दिया था, मैं आपको बता देती हूँ। अगर आप मेरे जैसा बना रहे हैं तो आप कम से कम पंद्रह मिनट उबलने दें इसे ढक के। और अगर पानी आपको और चाहिए तो आप और ले सकते हैं, अपनी कंसिस्टेंसी के अकॉर्डिंग आप कितना पानी पसंद करते हैं, या फिर आप चावल के लिए बना रहे हैं या फिर रोटी के लिए। यहाँ पे मैंने आज की सब्ज़ी बनाई है भटूरों के लिए, तो मैंने इसको थोड़ा थिकी बनाना है। अब देख सकते हैं हमारी सब्ज़ी हो चुकी है।